सो हेलो एंड welcome दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और बार मेरे चैनल पे। आशा करता हूँ कि आप लोगों की Diwali बहुत अच्छी गई है। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो इस वीडियो में मैं बात करूंगा tiger 3 के कुछ प्रॉब्लम्स के बारे में। देखिए, स्टोरी क्या है क्या नहीं है उसके ऊपर नहीं जाते हैं, लेकिन स्टोरी को प्रेजेंट करना, the screenplay writing of a story in a film is a major thing, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है, कि आप एक कैरेक्टर को कैसे इंट्रोड्यूस करते हो, उस कैरेक्टर के सामने कैसे कैसे ऑब्स्टिकल्स डालते हो, स्टोरी में क्या क्या डालते हो, उन सब चीज़ों को स्क्रीन प्ले राइटिंग के तर, त, you know, screen play writing को लिख के आप उसे कितना निखारते हो। तो स्क्रीन प्ले राइटिंग बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है और एडिटिंग। और tiger 3 में यही बहुत बड़ा प्रॉब्लम लगा मुझे कि स्क्रीन प्ले राइटिंग जो है tiger 3 की बहुत ही मतलब बिलो एवरेज आप बोल सकते हो, बिलो एवरेज। देखिए, स्टोरी pathaan की, अ, टाइगर जिंदा है की, अ, वॉर की एक ही है, स्पाई थ्रिलर, ठीक है। तो कुछ यहाँ पे कोई मिशन होगा, वहाँ पे वो मिशन को करेगा, हाँ, ठीक है, उस मिशन को एग्जीक्यूट करेगा, मिशन को म, बचाएगा और दुनिया को बचाएगा, some, some, some kind of same stuff. तो ऐसा ही था, लेकिन the execution of the story in this film Tiger 3 was below average bro, below average. बहुत ही ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस थे tiger 3 को लेके सभी के लिए, सभी के लिए, क्योंकि टाइगर एक बहुत ही आइकॉनिक कैरेक्टर है इन हिंदी सिनेमा, ठीक है, आप बोल सकते हो। बहुत ही मतलब आप टाइगर से एक्सपेक्ट करते हो कि आएगा, मशीन गन लेगा और बड़ाम बड़ाम करके मारेगा, you know, याद रखने वाले कुछ डायलॉग्स बोलेगा, कुछ ऐसा सीन होगा जिसमें गूजबम्स आएगा लोगों को, लोगों, लोग एंजॉय करेंगे पूरे मूवी में। लेकिन गूजबम्प मोमेंट सिर्फ एक ही टाइम पे आता है, that only part was pathaan की एंट्री। और किसी भी जगह पे कोई भी मुझे ऐसा नहीं लगा कि गूजबम्स टाइप का मोमेंट है। हाँ, जब नेशनल एंथम बजा तब सारे पूरे खड़े हो गए थे, मतलब, अ, सिनेमा थिएटर में सारे खड़े हो गए थे, तब थोड़ा सा गूजबम्स आया था सबके, क्योंकि वो नेशनल एंथम है, आएगा ही आएगा। लेकिन फिल्म में जब आप एलिमेंट्स डालते हो, आपको सोच समझ के डालना चाहिए, स्क्रीन प्ले राइटिंग बहुत सोच समझ के करनी चाहिए, क्योंकि स्टोरी को निखारना, you know, story जब दिखा रहे हो निखर के आता है स्क्रीन के, स्क्रीन प्ले राइटिंग के, के वजह से। देखिए, tiger 3, टाइगर कैरेक्टर से हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, टाइगर मूवीज में क्या कॉमन थी, टाइगर 1, टाइगर 2 यानी कि टाइगर जिंदा है और एक था टाइगर में क्या कॉमन थी, salman khan की मतलब याद रखने वाली entry scene, introduction scene was solid. एक था टाइगर का भी और टाइगर जिंदा है का भी बहुत ही अच्छा था, बहुत अच्छा था अनडाउटेडली। लेकिन यहां पर it was so lame. इससे तो pathaan में जो टाइगर का एंट्री था वो बहुत अच्छा था, मैं बोलूंगा। उसके मुकाबले में तो ये तो मतलब कुछ भी नहीं है यार।
आपको, आप इंट्रोड्यूस करा रहे हो इतने सालों बाद टाइगर को, टाइगर के फिल्म में, और उसी को ही मतलब इतना लेम एंट्री दे दिया आपने यार, ये क्या बात हुई यार। और डायलॉग्स, याद रखने वाला डायलॉग्स तो कुछ है ही नहीं भाई, है ही नहीं, मतलब क्या ही पॉजिटिव। और विलन, माय गॉड, कितना अच्छा आप उस विलन के कैरेक्टर को निखार सकते थे, उसको एक डेप्थ दे सकते थे पूरे स्टोरी के थ्रू, पूरे मतलब मूवी में, लेकिन स्क्रीन प्ले इतना घट, इतना बिलो एवरेज था कि वो निखर के बाहर ही नहीं आया एक्टर का कि उस कैरेक्टर में कितना डेप्थ है। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, pathaan का एग्जांपल देता हूँ, जिम का, the introduction scene of Jim जो आ रहा था तब, मतलब देख के लग रहा था कि यार खतरनाक आदमी आ रहा है। यहां पर लेम यार, lame, it was so lame. जब एक पॉइंट आता है, उम, pathaan में, जब, अ, अ, pathaan अफगानिस्तान में, अ, अटैक होने वाला है, तब वहाँ पे, अ, देखा जाता है कि एक रक्तबीज का जो कि पूरा स्टेज था, pathaan ने पूरा उसको मतलब, अ, अ, झूठ बोल के उसको दिखाया कि वहाँ पे रक्तबीज फैल गया है ये वो। फिर वहाँ पे, उम, वो ज-, जनरल कादर जो था आईएसआई का हेड, वो जिम को धमकी देता है। फिर जिम उसका गला पकड़ के उसको ऐसे उठा देता है, फिर बोलता है कि अगर तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हारा दोस्त हूँ तो आप बहुत बिल्कुल गलत हो। ये वाले सीन्स, इसको मतलब देख के ही पता चलता है, इस सीन को देख के पता चलता है यार ये तो बहुत ही खर-, खतरनाक आदमी है। लेकिन यहाँ पे विलन को वैसा कोई मूवमेंट दिया ही नहीं है आपने, कोई एक ऐसा मोमेंट था ही नहीं जहां पे लगे कि विलन खतरनाक है। ऐसा लग रहा था सलमान एक घुसा मारेगा, विलन जाके गिरेगा यार, बिखर ही जाएगा। ना ही उसको मेंटली स्ट्रांग लगा कैरेक्टर, ना ही फिजिकली स्ट्रांग लगा। विलन तो मुझे बहुत ही एवरेज लगा, बहुत ही एवरेज लगा, ठीक है। बहुत अच्छी हो सकती थी अगर स्क्रीन प्ले उसी स्टोरी में, सेम स्टोरी हो कोई बात नहीं, सेम स्टोरी को अगर आप स्क्रीन प्ले अच्छे से दिखा दे, एक एक कैरेक्टर को एक अच्छे अच्छे मौका देते खुद को परफॉर्म करने का, खुद को दिखाने का, तो बहुत अच्छी होती ये मूवी, बहुत अच्छी। और दो कैरेक्टर्स को बेकार में मार दिया, बेकार में, वो अननेसेसरी डेथ, अननेसेसरी, वो भी कोई ज़रूरत ही नहीं थी उस दो कैरेक्टर्स को मारने की। मुझे ऐसा फील हुआ भाई, मुझे ऐसा फील हुआ कि यार बेकार में दो कैरेक्टर्स को मार दिया, कोई ज़रूरत ही नहीं थी। और वो आ-, आसान को भी मार दिया, वो जो टाइगर जिंदा है में जो जिस, जो जिस लड़के को टाइगर लेके आता है अपने फैमिली में शामिल करता है, उसको भी मार दिया। चलो वो वाला पार्ट देखा जाए तो थोड़ी सी you know connected है टाइगर जिंदा है से, तो वो वाला पार्ट थोड़ा सा ठीक था, ठीक था कि उसका डेथ हो गया तब अगर सबके मन में मतलब फिर भी डेथ होने के बाद भी वो फील नहीं आ रही थी कि यार सब चार्ज हो गए, you know अब एकदम हिला के रख देगा, एकदम पलट एकदम बिखर के रख देगा, वैसा कुछ था ही नहीं। और एंड में ऐसे ही मार दिया दोनों मिलके।
emraan hashmi को, नेगेटिव कैरेक्टर को ऐसे ही मार दिया। क्या यार, कुछ तो ऐसे सीन्स रखते, कुछ तो ऐसे स्क्रीन पे लिखते, ऐसे करके कुछ लिखते कि मतलब देख के ही मतलब लोगों को या यस यस ये वाला फील था ही नहीं, था ही नहीं पूरे मूवी में। Screen play was totally below average, totally. लिखा गया है ऐसे, सीन्स को लिया गया है ऐसे, बहुत अच्छे लार्ज स्केल में शूट किया है, वो सब ठीक है, बहुत अच्छा, वी एफ एक्स भी काफ़ी हद तक ठीक ठाक है, लेकिन और एडिटिंग जहां मुझे कभी-कभी ऐसा लग रहा था यार ये सीन कुछ ज़्यादा हो गया, फिर मुझे लगता है कि लग रहा था कि यार ये और ज़्यादा होना चाहिए था, इस सीन को और ज़्यादा होना चाहिए था, या, या फिर यहाँ, यहाँ से और कट कर देते तो बहुत अच्छा होता, लग रहा था वो, मतलब फील नहीं आया, बहुत ही बिलो एवरेज लगा मुझे। तो मुझे लगता है कि अगर ये इस फिल्म का स्क्रीन प्ले, राइटिंग और एडिटिंग अच्छा होता तो ये फिल्म बहुत अच्छी होती। Proper introduction of a villain, proper introduction of a hero, proper introduction of a heroine, proper introduction of every other characters in this movie था ही नहीं, था ही नहीं। ऐसे ही चल रही थी सीधे पेस में, ऐसे ही फिल्म चल रही चल रही चल रही चल रही चल रही चल रही, खत्म हो गया, खत्म हो गया। कोई वो, वो वाला ग्राफ ही नहीं है कि सीन उठ रहा है, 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 ऐसे ये वाला ग्राफ ही नहीं। सिर्फ pathaan की एंट्री जब होती है तब थोड़ा लगता है कि यार पूरा, तब तो मतलब पूरा थिएटर अचानक से, अचानक से ऐसा लग रहा था सब लोग सो रहे हैं, अचानक से सब लोग जाग गए और चिल्लाने लगे पूरे थिएटर्स में। फिर pathaan का pathaan खत्म, pathaan चला गया, बाय बाय, फिर स्टोरी वैसे ही सेम लो फेज में चलती रही। तो मुझे लगता है कि अगर स्क्रीन प्ले, राइटिंग और एडिटिंग इस मूवी की अच्छी होती, स्टोरी चाहे कुछ भी हो, देखिए स्टोरी बहुत सारी मूवीज़ का जो स्टोरी होता है बहुत ही लेम होता है, लेकिन उसकी प्रेजेंटेशन, उसकी प्रेजेंटेशन, उसकी एग्जीक्यूशन इतनी फारू होती है कि मूवी देख के लगता है कि यार यार बहुत अच्छी मूवी है, बहुत अच्छी, गूज़बम्प्स आ गया मूवी देख के, यार मज़ा आ गया। ये मज़ा वाली कोई बात ही नहीं थी इस मूवी में यार, बात ही नहीं थी। तो अगर स्क्रीन प्ले, राइटिंग और एडिटिंग अच्छी होती तो मुझे लगता है कि काफ़ी हद तक tiger 3 एक एक्सेप्शनल मूवीज़, मूवीज़ में से पूरे स्पाई यूनिवर्स के जितने भी मूवीज़ है, one of the exceptional movie बन सकती थी, लेकिन हुई नहीं unfortunately, just because of the director की गलती बोल दो, स्क्रीन प्ले राइटर की गलती बोल दो, या फिर एडिटर की गलती बोल दो, वो फील ही नहीं आया, ठीक है ना, वो फील ही नहीं आया। तो मुझे बस यही कहना था। बहुत लोग बोल रहे थे कि टाइगर अच्छी मूवी है, ख़राब मूवी है, लेकिन मुझे एकदम एवरेज लगा, एवरेज, ठीक है। मुझे टाइगर जिंदा है बहुत अच्छी लगी थी मूवी, क्योंकि वहाँ पे देखो ना एंट्री, हीरो, हीरो का एंट्री, विलन का एंट्री, देखो विलन जितना स्ट्रांग होगा, विलन का एंट्री, विलन का पावर जितना स्ट्रांग होगा, उतना ही कनेक्शन एज एन ऑडियंस हमारा मतलब पॉजिटिव कैरेक्टर के साथ ज़्यादा बिल्डअप होता है, ज़्यादा कनेक्ट कर पाते हैं हम उसको, ज़्यादा प्यार करते हैं हम। वो वाली मोमेंट यहाँ पे था ही नहीं, मुझे था ही नहीं भाई, था ही नहीं। मुझे ऐसा लग रहा था बेकार में हो रहा है यार, ये क्या हो रहा है, बेकार में हो रहा है, ये सब बेकार में हो रहा है।
क्लैरिटी तो बिल्कुल भी नहीं थी किसी भी सीन में, कोई क्लैरिटी, ये क्यों हो रहा है, उस वो भी बहुत लेम क्लैरिटी, यू नो एक सीन हो रहा है, ये क्यों हो रहा है, ठीक है। जैसे कि katrina kaif को पहले ही बता दिया कि katrina kaif डबल एजेंट है, लेकिन क्लियर आउट ही नहीं करवाया गया कि उस katrina kaif को कैसे उसने कांटेक्ट किया, कैसे उसके बेटे को किडनैप किया, कैसे उसको वहाँ पे लेके गया। क्लैरिटी नहीं थी उस सीन में, तो क्लैरिटी नहीं है, ठीक है, तो ऑडियंस कनेक्ट कैसे कर पाएगी स्टोरी के साथ? स्क्रीन प्ले राइटिंग नहीं है, स्क्रीन, स्क्रीन प्ले में कोई मतलब वाव फैक्टर नहीं है, तो स्टो-, तो ऑब्वियसली ऑडियंस तो कनेक्ट नहीं कर पाएगी ना। pathaan में देखिए प्रॉपर था सब कुछ, स्टोरी चाहे कुछ भी हो प्रॉपर था, स्क्रीन प्ले राइटिंग, राइटिंग से लेके इंट्रोडक्शन से लेके विलन की इंट्रोडक्शन, हीरो का इंट्रोडक्शन, हीरोइन का इंट्रोडक्शन, एकदम सॉलिड था, फारू था, तो मजा आता था देख के, यू नो गूज़बम्प्स आते, या, या, वो, वो वाली फील ही नहीं है यार, बेकार। पूरा टाइगर के कैरेक्टर को एकदम भीगी बिल्ली, भीगी बिल्ली लग रहा था, ऐसा लग रहा था टाइगर डर के बैठा है, ऐसा एकदम कितना लेम हो गया यार। बहुत अच्छी मूवी हो सकती थी ये, बहुत अच्छी मूवी हो सकती थी, लेकिन just because of the screen play, just because of the editing और डायरेक्शन का काम, इन सब चीज़ों की वजह से ये मूवी एकदम बिलो एवरेज हो गई, बिलो एवरेज। तो यही कहना था मुझे। अ, मैंने बहुत सारे रिव्यूज़ देखा, लेकिन मैंने जब पर्सनली मूवी को देखा तो मुझे ये फील हुआ कि भाई बहुत चीज़ों की कमी थी इस मूवी में। अगर वो चीज़ हो जाती तो ये मूवी आउट एंड आउट एक बहुत अच्छी मूवी बन सकती थी, बहुत अच्छी मूवी बन सकती थी। तो यही था, मुझे बस यही कहना था इस फिल्म के बारे में। अगर आपको ये वीडियो, वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आप कोई भी वीडियो मिस ना करें। तो और डंकी का ड्रॉप 2 बहुत जल्द आ रहा है दोस्तों, बहुत जल्द आ रहा है, उसके लिए मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। उसका रिएक्शन मैं ज़रूर डालूंगा। आप लोग बने रहिए ऐसे मेरे साथ, ऐसे ही मुझे प्यार देते रहिए, और मिलते हैं अगले वीडियो में। और तब तक के लिए जय हिंद एंड जिंदा है।